साल भर की कड़ी मैनत, साल भर का डेडिकेशन और साल भर शायद हेल्थ की लापरवाही भी साल भर की इस लीकज और डैंपनेस की जंग में आपकी बहादूरी को हम सराहते हैं और Independence Month में आपके लिए लाए हैं कुछ Safety Tips जो आपको दे सकती है Freedom कुछ हतरों से इन Tips पर गोर करें और उन्हें अपनाएं आईए जानकारी लेते हैं Safety Tips की अपनी Construction Site को साफ सुथरी रखिए Floor Opening पर Fence डाले या उसे Cover करें Machine इस्तमाल करने के पहले उसके Dangerous Side को Guard करें किसी भी Electric Equipment को खुद से Repair ना करें Electric चीज़ें इस्तमाल करने के पहले उनके Cables का Condition जांच ले और चलते फिरते समय Electric Wires का ध्यान रखें Earth Leakage Circuit Breaker वाले Electric Instruments का ही इस्तमाल करें Danger Alarm, Evacuation Route और Safe Places का खास खयाल रखें साइट पे अगर किसी को Serious Injury हो जाती है तो तुरंत ही Safety Staff को बुलाएं जब तक जरूरी ना हो, Injured Person को उस जगह से Move ना करें छोटी Injury होने पर भी First Aid जरूर लें आग लगने पर छोटी आग Fire Extinguisher से बुझाएं और ज्यादा आग को बुझाने के लिए Fire Brigade बुलाएं Gloves, Masks, Safety Harness, Eye and Ear Protectors और Safety Shoes जैसे Personal Safety Equipments का इस्तमाल करें जहां भी आई इंजिरी होने की संभावना हो जैसे की Concrete Break करना या Abrasive Wheel यूस करना ऐसे समय आई प्रेटेक्शन जरूर पहले आपको दिये गए आई प्रेटेक्टर्स का खास खयाल रखें किसी भी चीज के बजन का सही अंदाजा लेके सही पॉस्चर के साथ ही उसे उठाएं अगर आप False Work का काम कर रहे हो तो False Work को डिजाइन के हिसाब से ठीक से ख़ड़ा करने का खास हयाल रखें सारे प्रॉप्स को खड़े और सही डिस्टन्स पे लगाएं Moving Scaffold पे काम करने से पहले उसके Wheels को Lock कर दें सिर्फ Platform वाले Scaffold पे ही काम करें Damage Tools इस्तमाल ना करें इन सारी Safety Tips पर जरूर गोर करें और अपनी रोज मर्रा की जिंदगी में इन्हें अपनाएं आपकी सेफ और हेल्दी लाइफ ही हमारी असली काम्याबी होगी